अगर आपने इसका प्रीवेस पार्ट नहीं देखा है तो आई बटन पे आपको इसका प्रीवेस लिक्चर का लिंक मिल जाएगा और इस लिक्चर की जो पीडियेफ है वो हम शेयर करेंगे हमारे टेलिग्रम चानल पे जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपक कर सकते हैं जल्दी से स्टार्ट करेंगे आज का लिक्चर सो फॉस्ट क्रेशन हेर इस नेम दी पसनारेटी वी सपांटेट आज न्यू सीम और राजस्तान के नए चीफ मिनिस्टर के ने बनाया गया है इनका नाम है भजनलाल शर्मा और इन्हों ने रिप्लेस किया है अश ठीक है तो यह ध्यान में रखना है और गवर्नर कॉन है राजस्तान के इनका नाम है कालराज मिश्रा यहाँ पे आप जो है इमेजस भी देख सकते हो यह भजनलाल शर्मा जी है ठीक है यह है आपके दिव्यकुमारी और इनका नाम है प्रेंचन बेरवा फाइन नाव नेक् इतना आपका जो है हाई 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 परसंटेज इस बार नोट किया गया है तो इट इस 11.7 परसंट ठीक है अंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा इट इस ऑप्शन नमबर बी इसके साथ साथ रिटेल इंफलेशन की बात करें तो रिटेल इंफलेशन विच बेस बेस ऑन CPI का इस बार नोट की गया है विच इस 5.55 परसंट इन नवेंबर 2023 इस बार नोट की गया है तो आपका है पर हो जाएगा ताट इस इंडियन आमी के में मेजर रोहित, लुटेंट कमांडर सुने शर्मा ओफ इंडियन आमी और विंग कमांडर ओफ एस महाजन ओफ इंडियन एर फोर्स इन तीनों को ही यहाँ पर जो है ओनर दिया गया है गोल्डन आउल for outstanding performance at this college ठीक है विच इस defense services command and staff college तो answer आपका हो जाए commander in chief है of armed forces के श्रीलंका के ठीक है इन्होंने यहाँ पर इन awards को present किया था ठीक है जो graduation ceremony हुई थी हाँ पर श्रीलंका में ठीक है इसके साथ साथ इन्होंने commandant's honor and golden pen award भी यहाँ पर इस event में दिये थे ठीक है और Indian Devi के जो सुने शर्मा है इन्हें commandant honors भी यहाँ पर दिया गया था बाइदी श्रीलंकान प्रेसिटेंट ठीक है नौ नेक्स साथ को कुशन है दिया यहाँ है सक्सफुली टेस्टेड हाई स्पीड फ्राइंग विंग अन्मांड अरियल वहिकल अंडर दी प्रोजेक्ट टाश तो रिसेंट्ली इन मंत अफ दिसेंबर डिया यहाँ ने सक् इकृट अन्मेंड कॉम्बैक्ट अरियल वहिकल्क के लिए अरियल वहिकल प्रोग्डाम के लिए ठीक है जिसे हम घातक बोल रहे है यह जो प्रजेक्ट घातक है ठीक है आड जो इन रिमॉंस्ट्रेटर है बिसीक्ली इसे डिसाइन और डेवलापक शने किया है इप जो एक premium DRDO laboratory है आपकी जो located है बैंगलोरो करनाटका में चीक है Now next time a question है in December 2023 the public sector bank have recovered rupees dash out of 10.42 lakh crore return of in a 9 fiscal years from 2014-15 to 2022-23 which is around 15.45% of a total return of amount तो सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे return of या write of जो आपकी term है write of amount क्या होता है ठीक है basically ऐसा समझते हैं जैसे एक person A है इसने एक करोड का loan लिया है SBI से ठीक है अब यहाँ पर इसने initially तो payment दी है ठीक है जो आपकी किश्ट होती है वो इसने bank को pay की है बट कुछ time बाद ऐसा होता है यह अपनी कोई भी किश्ट time पर नहीं दे रहा है और धीरे धीरे इसका जो loan है यह आपका NPA बन जाता है bad loan बन जाता है non-performing asset जिसे हम बोलते हैं ठीक है अब यहाँ पर आता है right of का term ठीक है right of amount यहाँ पर क्या आरी है basically कि यहाँ पर ऐसी amount जो आपका customer है या जो आपका basically जिस person ने loan दिया है उसने जो amount पे नहीं किया है ठीक है तो यहाँ पर अब क्या हो रहा है for example जैसे इसने जो है एक करोड में से जो है आपका जैसे दो लाग amount दे दिया था उसके बाद rest जो बचा वो इसने नहीं पे किया तो अब यहाँ पर bank क्या करता है बैंक अपनी balance sheet जो होती है बैंक की balance sheet उससे इस NPA को हटा के basically loss यहाँ पर दिखा दिता है ठीक है अब यहाँ पर क्या होता है write off के case में अब जो बचा हुआ आपका basically जो amount है बचा हुआ amount ठीक है उससे recover करने के लिए bank जो है legal action ले सकता है इस person के उपर person A के उपर ठीक है साथ महीं जैसे इसने जो भी collateral रखा होगा जो भी security दी होगी bank को bank क्या करता है उस security को बेच के या उसका auction करा के जो पैसा आएगा वो as a यहाँ पे जो है recovery करता है ठीक है तो इसी चीज़ को write off बोलते है fine eसे ही एक weave off होता है weave off में क्या होता है जैसे जो write off के time पे आपको recovery या जो bank है वो legal action ले सकता है और recovery भी कर सकता है securities को auction करा के वहीं पे जो weave off होता है इसमें same उल्टा होता है इसमें कोई भी legal action नहीं ले रह सकता और मतलब bank legal action नहीं लेता है तीक है और साथ में ही इसकी जो security ते उसको भी यहाँ पे जो है auction नहीं कराया जाता ठीक है जैसे आपने बहुत बार सुना होगा कि जो farmers है उनका loan माफ हो गया तो वीव-off की category में आप उससों समझ सकते हो ठीक है आंसर क्या हो जागा है यहाँ पे option number E और total amount कितना है इसका 10.42 lakh जिसमें से 1.61 lakh करोर ही recover किया जा चुका है अभी तर ठीक है as of data given by the given till the December 2023 ठीक है now next is which country has commenced the operation of a 2400 meter deep physics laboratory deep underground and ultra low radiation background facility for frontier physics experiment that is DURF तो कौनसी country ने basically operation यहाँ पे start कर दिया है यहाँ पे deep physics laboratory के लिए तो answer अपका हो जागा it is done by the China answer is option number D now जो यह DURF है it has become the deepest and the largest underground lab in the world in the Siuachin province of the China ठीक है next question है अरेड़ी पादी कंपनी that recently in December partnered with a France-based Merio specialized in our unmanned aerial vehicle payload system to make the advanced gimbals for Indian armed forces तो इन में से कौनसी आपके जो है company है basically जिन के साथ यहाँ पे जो है partnership की गई है तो answer is option number B that is HZ Robotics Private Limited ठीक है अब यहाँ के जो आपके Merio के CEO है जिनका नाम है Remy Planet जो Telangana के आपके Minister है Industries and Information Technology के जिनका नाम है श्रीधर बाबू इन दोनों ने हाँ पे जो है plan discuss किया है जिनने जो है rising star of the year बनाई गया है 2023 का in women's wrestling category तो इनका नाम है Antim Pangal ठीक है answer आपका हो जाएगा it is option number C और इनके साथ साथ Greece के आपके player जो है Georgios and जो Azerbaijan के आपके player है इनका नाम है हसरत जफरूफ इनको भी United Nation World Wrestling Rising Star of the Year चुना गया है in freestyle and Griso-Roman category तेक है इसके अलावा जो breaking performance of the year है इसमें भी तीन category में यहाँ पे players चुने गये हैं तेक है इनका नाम है Hungary के यह Ismail है तेक है इनको freestyle category में चुना गया है then women's wrestling category में बोस्टूसन टर्की की player तेक है then Griso-Roman of Cuba तेक है Griso-Roman category में क्यूबा के जो player है गाब्रियल रोसिलो इनको यहाँ पे select किया गया है यहाँ पे जो है आप आन्तिम पंगाल की जो है फोटो देख सकते हैं साथ में ही अब बात के लेते हैं United World Wrestling की जो एक International Governing Body है Sports of Wrestling के लिए टिक है जिसके President है नीनिद लालो विक और इसका Headquarter अबका Switzerland में लोकरिड है और इसे 1905 में established किया गया था तो यहाँ पे इनका रिटन आप जो है यह है आपका 10.57 लाग करोर का तो अबर बी और यहाँ पे अगर हम इसकी recovery की बात करें तो इन्होंने इन financial years में 5 साल के जो आपके financial year है जो schedule commercial bank है इन्होंने 7.15 लाग करोर रुपे का जो NP है वो recover किया है non-performing asset को recover किया है ठीक है ना नेक्सा question है दा विजय दिवर्स यह विक्री डे इस आन्वली अब्जर्व एक्रोस इंडिया और बांगलादेश on dash to celebrate the historic victory of Indian armed forces against Pakistan in 1971 इंडो पाक वार तो आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा विजय दिवर्स हम observe करते हैं 16 December को ठीक है अब यहाँ पर आप confused मत होई हैगा कि एक कार्गिल विजय दिवर्स भी हम observe करते हैं वो आपका 26th of July को होता है ठीक है कार्गिल विजय दिवर्स ठीक है यह 26th July को हम observe करते हैं ठीक है कार्गिल का जो basically युद दुवा था कार्गिल उसमें इंडिया जीता था अगेंस दी पाकिस्तान उस occasion पे हम 26th July को observe करते हैं कार्गिल विजय दिवर्स और यह आपका विजय दिवर्स है ठीक है जिसे हम 16 December को observe करते हैं जो 1971 की जो इंडियो पाक वर हुई थी वहां पे इंडिया ने जो है इंडिया नाम फोसस ने इसे जीता था अगेंस दी पाकिस्ता ठीक है तो उसके occasion पे इसे observe किया जाता है ना यहां पे कौंसे edition इस पार observe किया गया था तो 2023 का आपका 53rd edition यह था ठीक है now next is which of the following option is incorrect with respect to the recently approved proposal by union cabinet ठीक है तो इन में से कौंसे आपका जो है approval incorrect है with respect to union cabinet की जो approval अभी recently in month of December जो है प्रपोस किये थे ठीक है अप्रूफ किये थे ठीक है first statement here the union cabinet has approved the proposal to declare Priyagraj airport as an international airport it also approved the MOU signed between India and Tanzania on corporation in a field of sharing successful digital solutions the cabinet has notified the memorandum of corporation signed between India and Saudi Arabia on a corporation in a field of digitization and electronic manufacturing the draft MOU between the USA and India was also approved by the government of India to enhance innovation ecosystem through an innovation handshake last statement is the cabinet also approved the signing of a MOU between India and Italy on corporation in a field of industrial property rights that is IPR fine तो यहाँ पे आपका incorrect statement है option number A that is जो हमारी government है union cabinet ने यहाँ पे जो है approved किया है सूरत airport को as a international airport ठीक है सूरत airport और सूरत airport जो आपका है ठीक है यह airport second business airport है आपका गुजरात का after Ahmedabad ठीक है Ahmedabad सबसे पहला आपका business airport है then second number पे सूरत airport आपका आपका fine now next is the national skill development corporation signed a MOU with which country to protect the right of skilled India labored from India तो national skill development corporation जो है ठीक है जो आपका ministry of skill development and entrepreneurship के अंडर आता है इन्होंने इस department नहीं जो है MOU sign किया है साओधी अरिया भी के साथ ठीक है तो answer आपका जगा option number B अब यहाँ पर जो तो laborers है वो register करेंगे आपके national skill development corporation के साथ अब यह जो skilled laborers है इनको basically यहाँ पर information रहेगी कि यह कहाँ पर काम करने जा रहे हैं ठीक है किस काम को यह करने वाले हो और किसके साथ यह काम करने वाले हैं ठीक है तो यह सारी information यहाँ पर आपको provide करेगा यह department ठीक है इसके साथ साथी अरेबिया की government है इन्होंने आपे अनौंच किया है that they will introduce a wage protection system and freedom of mobility which will be offered to the Indian laborer तो यह इन्होंने आप announcement की है ठीक है अब बात करते हैं national skill development corporation की तो इसका आपका headquarter New Delhi में located है जिसे 2008 में established किया गया था और इसका CEO कौन है इनका नाम है वेदमानी तिवाली ठीक है now next is which among the following option is correct with respect to the COP28 held in Dubai UAE ठीक है so बहला statement ही हाँ पर आपका है renew energy signed M.O.E.O. with the Asian Development Bank worth 5.3 billion for 5.3 billion US dollar for the investing in the projects that help mitigate climate change second statement है coalition for disaster resilient infrastructure that is CDRI has launched data platform named global infrastructure risk model and resilient index on the sideline of COP28 summit the fifth iteration of the global stock stake was released at the COP28 which is an assessment of a progress made towards mitigating global warming since the Paris agreement in 2015 now next statement है Asian Development Bank has launched a nature solution finance hub for Asia and Pacific with an investment of 2 billion US dollar in a sideline of COP28 last statement है all are correct to correct statement है आपे हमें बदानी है तो answer is option number E that is सारे statements यहाँ पे जो दिये गए है they all are correct now COP28 से related other informations देख लेते हैं जैसे इंडिया नहीं यहाँ पे इंडिया के प्रधान मंत्री है उन्होंने जो आपके UAE के President है शेक मुहमद बिन जायद अलना है इनके साथ मिलके को होस्ट किया था Global Green Credit Initiative इसके बार में देखते हैं जो यह initiative है basically यह प्रोवाइड करेगा incentives to the voluntary efforts of an individual और या फिर group of individuals को जो basically safeguard करेंगे environment को ठीक है इसके साथ साथ इस initiative के अंडर Green Credit यहाँ पर provide किया जाएगा issue किया जाएगा tree plantation के लिए यह आपके river catchment areas के लिए तो ऐसे काम basically जो environment को help कर रहे हैं या उसको conserve करने के लिए help कर रहे हैं इन initiatives के लिए Green Credit यहाँ पर provide किया की areas यहाँ पर रहेंगे इसके साथ साथ Global Green Initiative Portal भी यहाँ पर launch किया गया था COP28 के event में ठीक है अब यहाँ पर की participants अगर हम बात करें इस event के तो यह आपके है PM of Sweden ठीक है पुल Christerson then President of Mozambique and आपके President of European Council fine next heading देखते है PM Modi launches the lead IT 2.0 at COP28 with a focus on inclusive industry transition तो सबसे पहले lead IT क्या है lead IT आपका स्टाबिश किया गया था 2019 में विदा collaborative effort of 18 countries and 20 industry leading companies जिसका main aim क्या है जो dedicated है achieving the net zero emission from industry by 2050 ठीक है तो यह ध्यान में रखना है पहला इसका जो phase था आपका या first edition जो था वो आपका with the PM of Sweden ठीक है तो यह आपको दिहान में रखना है आप यहां पे जो 2.0 edition था इसको launch किया गया था for the period of 2024 till 2026 ठीक है अब इसके तो जो second आपका version है 2.0 version जो है इसका focus area आपका क्या है inclusive and just industry transition ठीक है core development and transfer of low carbon technology then financial support to emerging economies for our industry transition ठीक है नौ इसके साथ साथ इंडिया के जो PM है PM Modi ji जो है इन्होंने यहां पे propose किया है कि 2028 में 2028 में इंडिया जो है वो host करेगा COP 33 ठीक है तो यह भी ध्यान में कर रखना है यहां पर question आपका बन सकता है कि कौन से यह में इंडिया होस्ट करेगा COP 33 या वाइस वर्सा पूछा सकता है ठीक है now next IR EDA ने लॉंच किया है retail division to boss renewable energy financing at COP 28 तो इसके बारे में देखने है IR EDA जो है ठीक है इन्होंने announcement किया है during the leaders dialogue on an acting solution for a global sustainable development and government जो आपका दुबई में हुआ था ठीक है इस event को organized किया था council of energy environment and water ने along with confrontation of Indian industry that is CIIK ठीक है इन दोनों और इन दोनों organization देसे organized किया था इवेंट को अब यहां पर बात हो रही है retail division और ने अनौंस किया है तो इसके अंडर क्या क्या चीज होगा जैसे यहां पर जो loan है वो provide किये जाएंगे अंडर यॉर PM कोसुम scheme ठीक है प्रधान मंत्री किसान उजा सुरक्षा एवं उथान महाभ्यान scheme के थ्रू यहां पर loans provide किये जाएंगे for a rooftop solar and other business to consumer sectors साथ में ही retail division जो है इसमें पहला लोन जो आपका है 58 करोर का वो sanction किया जाएगा अंडर दी कोसुम भी ठीक है यह ध्यान में रखना है आपको now next आपके heading है जो national mission for clean गंगा है ठीक है national mission for clean गंगा ने लॉंच किया है Global River Cities Alliance at the COP28 in Dubai UAE अब यहां पर जो यह अपका launch किया गया है ठीक है Global River Cities Alliance को इसका main aim क्या है कि collaboration करना आपके international organization या countries को ठीक है for a river conservation and for this river conservation and sustainable water management के लिए अब यहां पर जो Alliance है इस Alliance में आपके लगभग 275 global river cities 11 countries से and global funding agencies यहां पर जो है include की गई है along with the knowledge management partners ठीक है अगर यहां पर हम partner countries की बात करें तो इंडिया के साथ साथ यहां पर एजेप नीदर्लांड डेन्मार्क गाना ऑस्ट्रेलिया Cambodia Japan इन सारे countries जो है इस Alliance के पार्टनर बने हैं ठीक है इंटर्नाशनल एजेंस की अगर बात की जाए तो वर्ल बैंक Asian Development Bank then AIIB इसके इंटर्नाशनल एजेंसी इस पार्ट बने है नौलेज मानेजमेंट इंस्टिशन की बात की जाए तो आपके KPMG जो है यहां पर Knowledge Management Institution as a partner यहां पर आये हैं ठीक है नाव नेक्स यहां पर आपके heading है तो लिमिट दी ग्लोबल टेंपरेचर राइस तो आ 1.5 डिग्री जो आपका ग्लोबल टेपरेचर बढ़ रहा है उसको कम करने के लिए उसको रिडियोस करने के लिए यहां पर eight steps इसमें रिलीस किये गए थे हैं ठीक है नाव नेक्स इस Multilateral Development Banks Unlocked Over 180 Billion US Dollar Climate Finance and COP28 तो COP28 में Multilateral Development Banks जिसमें आपका Islamic Development Bank का जाता है African Development Bank World Bank यह सारे बंक का जाते हैं इन्हों नहीं यहां पर जो है Finance Climate Finance जो है basically Announce किया है देखते हैं कौन से बैंक ने कितना यहां पर जो है Announcement किया है तो जो आपका Sustainable Projects in the Amazon नेक्स आता है Islamic Development Bank जिन्होंने प्लेच किया है कि वन बिलियन यूज डॉलर का यह अमाउंट जो है Climate Finance जो है यह देने वाले हैं ठीक है इसके अलावा African Development Bank की बात करें तो इन्होंने 175 million US dollar की facility प्रोवाइड की है for the green infrastructure of Africa तिक है आस वल आस इन्होंने बोला है कि 1 billion US dollar facility प्रोवाइड करेंगे insurance अंहिंस टी climate impact for the farmers across the Africa वाइड नाव वर्ल बैंक की बात करें तो वर्ल बैंक में यहां पर क्या बोला है कि यह climate finance target जो है यह increase किया है इन्होंने 45% से टिक है 45% से increase किया है by 2025 और इसके साथ-साथ यह additional यहां पर 9 billion US dollar per year for next two years यह इन्होंने increase करा है ठीक है इसके अलावा World Bank ने बोला है कि इन्होंने commitment दी है कि that is they will provide the 5 billion US dollar for supporting the people of Africa with a clean energy access in the next seven years ठीक है तो यह ध्यान में रखना है इसके साथ इन्होंने announce किया है that they will support the 15 countries with a national program to reduce the methane emission ठीक है methane emission को कम करने के लिए of up to 10 billion tons over the next five to seven years और यह किस्ते होगा rice production, livestock and waste को reduce करके basically ठीक है now next यहां पर बात की है इन्होंने कि यह support करेंगे carbon credit certification for forestry in 16 countries with a target of generating 24 million credits ठीक है यह basically इन्होंने क्या target रखा है कि यह generate करेंगे 24 million credits by 2024 and 125 million in next five years ठीक है इसके साथ साथ जो COP28 हुआ था यहां पर लगभग आपके 110 over 110 countries ने जॉइन किया है COP28D to triple the renewable energy ठीक है अब यहां पर आपके 118 countries ऐसे देखे गए हैं जन्होंने प्लेच किया है that they will increase that they will triple the world's installed renewable energy by 2030 और यहां पर एक चीज नोट करने वाली है इंडिया ने इसे साइन नहीं किया है तो यह यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है Now next अब यह heading है Climate Summit COP28 embraces Artificial Intelligence with Reservation तो यहां पर COP28 में जो इनुनाइटे नेशन है इन्होंने partnership की है Microsoft के साथ to develop the AI tools to track the progress of our countries in achieving their set goals to reduce fossil fuel emission ठीक है तो fossil fuel emission को यहां पर बेसिकली यह progress जो है उसको track करने के लिए यह AI tools यहां पर develop करेंगे ठीक है तो इस वज़े से partnership में हापर की गई है Microsoft के साथ Then Germany ने यहां पर unveil किया है Climate Club to tackle industrial emission तो जो G7 Climate Club है यह Germany और Chile बेसिकली जो इसे lead कर रहे हैं इन्होंने officially COP28 में से launch किया था डेवलाप करने के लिए जिसका main name क्या है डेवलाप करने के लिए policies for a decarbonization ठीक है इसके साथ साथ इन्होंने हापर क्या बोला कि जो G7 Climate Club है यह आपका तीन पिलर पर बेस है कौन कौन से पिलर है तो पिलर 1 says advancing ambition and transparent climate change mitigation policies pillar 2 transmission industries pillar 3 boost industrial corporation and partnership ठीक है next is united nation launch AI innovation challenge for climate action at COP28 अब जो united nation climate change technology executive committee है and enterprises neurosystem है ठीक है इन्होंने यहापर जो है launch किया है AI innovation grant challenge Dubai में से launch किया गए था जिसका main aim किया है to develop the AI powered solution for climate action in the developing countries ठीक है इसके साथ साथ यहाँ पर जो conclusion हुआ था आपका COP28 का ठीक है COP28 जब conclude हो रहत था तो यहाँ पर एक adoption की गई थी Dubai consensus की ठीक है consensus resolution की जिसका main aim किया है the urgent need of the transition away from the fossil fuels and achieve the net zero greenhouse gas emission by 2050 मतलग कि हमें transition transition करना है fossil fuels से ठीक है हमें fossil fuels को fuels को ना यूस करके अब हमें green energy के तरफ जाना है साथ में ही achieve करना है net zero greenhouse gases emission 2050 ठीक है now next up a question है recently in December the life insurance corporation of India has increased the gratuity limit to rupees cash from 3 lakh for the agents so LIC नहीं हाँ पर अपने agents के लिए जो gratuity limit है उसको यहाँ पर increase किया है 3 lakh से से बढ़ा के आप 5 lakh कर दिया गया है ठीक है आपको क्या हो जागा it is option number day अब यहाँ पर basically यह limit होती किया है इसका main aim क्या है बढ़ाने का कि जो working condition है उसको improve किया जा सके और agents को benefit यहाँ पर दिया जा सके अब यहाँ पर जो regulation है they will be called under the LIC amendment regulation regulation 2023 फाइब नेक्स नेम थी company that has launched first global health insurance policy that covers emergency and planned treatments within India by offering the offering an unlimited sum assured तो answer यहाँ पर आपका हो जाएगा इसे launch किया है इस policy को launch किया है Reliance insurance ने तो answer is option number B अब यहाँ पी जो यह policy है इसका नाम है Reliance health global policy जिसका main aim है कि India basically इसका main aim क्या है that is providing Indians with the access to global health care ठीक है इंडिया के अंदर और even other countries में भी इसका जो फाइदा है वो person ले सकता है ठीक है अब यहाँ पे चार इसके plan है Elite, Elite Plus, Royal and Royal Plus ठीक है यह इसके plan है और इसकी tagline भी यहाँ पे उन्होंने provide की है which is a health policy without borders fine यहाँ पे features की इसकी बात करें तो जो आपके child है 91 days से 25 years तक की इनके जो है criteria रखा गया है वहीं पे adult के लिए 18 years to 65 years का है policy period आपका एक साल, दो साल और तीन साल का हो सकता है ठीक है some assured coverage जो है यह आपका 1 billion US dollar तक हो सकता है up to 1 million US dollar fine next question है according to the online blogging platform soki.in that state has emerged as the largest economy of India with the largest share of 15.7% in India's GDP तो यहाँ पे आपका largest economy आपका जो state है basically जो इंडिया की जो country की GDP basically बढ़ाता है वो आपका state है Maharashtra ठीक है answer यहाँ पे आपका हो जाएगा it is option number A which is followed by Uttar Pradesh ठीक है Rajasthan, Andhra Pradesh and then Madhya Pradesh तो यह आपके top states है ठीक है यहाँ पे इनकी percentage भी आप देख सकते हूं Now next is the InfiBeam avenues limited recently in December acquired dash percent stake in a pyramid Fintech by investing rupees 25 करो तो इन में से कितना percentage यो है आपका acquired किया गया है तो answer by the InfiBeam avenues तो answer here is option number C that is 49% ठीक है अब यहाँ पे इन दोनों का जो collaboration है basically इसका main aim किया है to combine InfiBeam's digital payment and AI based framework with a pyramid Fintech capital market capital market trading software ठीक है Now next is the exercise Ashtra Shakti 2023 took place at the Air Force Station in a Surya Lanka in Dash तो exercise Ashtra Shakti जो है 2023 की यह कहाँ पे held वी थी यह held वी थी आपके अंदर प्रदेश में ठीक है answer आपका हो जाएगा option number B अब यहाँ पे जो exercise थी exercise में Indian Air Force ने showcase किया था आकाश power system को and इन्होंने successfully test fire किया था surface to air missile for assured retaliation that is summer air defense missile system को ठीक है अब यहाँ पे आकाश weapon system की अगर बात करें तो यह आपका design और develop किसने किया है DRD उने ठीक है 27 E T 1 air to air missile infrared guided air to air missiles ठीक है and it is jointly developed by the Indian Air Force 7 base repair report Delhi and 11 BRD Nasik Maharashtra in association with your Indian private sector company इसका नाम है Sibran Flowtech Industries and Yamazuki Denki ठीक है next is the international migrant stay is annually observed across the globe on international migrant stay जो है हम इसे observe करते है 18th December को ठीक है answer आपका यहाँ पर हो जाएगा option number D और इसकी शुरुआज जो है इससे first time जो है observe किया गया था आपका 2000 में 18 December 2000 में और 2023 में इसका कॉंसे edition हमने observe किया है it was your 23rd edition and इसकी theme आपकी है act today fine next is the LIC has reduced its stake to dash percent from 5.012 percent in a Dixon technology तो यहाँ पर LIC ने जो है 3 percent जो है अपना stake है वो कर दिया है from the 5.012 percent से in a Dixon technology अब यहाँ पर Dixon technology की बात करें तो इनके CEO कौन ही इनका नाम है अतुल बिलाल and headquarters का NOIDA यो भी में लगे रिए है fine now next is name the company that has recently in December launched the Sukomi one satellite of a Japan based company institute for Kyushu pioneers of space from the from the mahi from the mahiya peninsular new from the new zealand तो आंसर आपका यहाँ पर हुचाएगा that is this company का नाम है आपका जो California based company है it is rocket lab टिक है आंसर आपका है option number D and यहाँ पर यहाँ पर चीज वोट करनी है जो आपके Sukuyomi one है ठीक है basically it is named after the Japanese god of the moon now next is which team won the Vijay हजारे trophy 2023-2024 in a final held in the Swarashwa Cricket Association Stadium in Rajkot Gujarat तो यहाँ पर जो 2023-24 के आपकी Vijay हजारे trophy है यह जीती है हर्याना ने और हर्याना ने फर्स टाइम इसको जीता है इस trophy को जीता है ठीक है और हर्याना ने फाइनल मैच में डिफीट किया था आपके राजस्तान को तो यह भी धियान में रखना है ठीक है नौ यह कौन से एडिशन था इडिशन था इडिशन जो आपका 23rd November से 16th of December तक चला था ठीक है अब यहां पर अगर हम titles की बात करें तो player of the tournament and player of the match दिया गया है सुमित कुमार को जो हर्याना टीम से बिलॉंग करते हैं then highest run scorer आपके है अरसलन खान चंडिगर टीम से then highest wicket taker बारुन चक्रवर्ती फ्रॉम तैमिलाडू अन यहां पर एक और चीज नोट करनी है इस तमिलाडू ने highest मतलब सबसे जादा बार इस trophy को जीता है और 5 ताइम मतलब पांच बार इसको तमिलाडू ने इस trophy को जीता है ठीक है 5 ताइम अब यहां पर प्राइज मनी की बात करें तो winner जो आपकी टीम है उसको वन करोर का प्राइज मनी दिया गया है वेरिस runner आपक सकता है आपका कि total number of teams कितनी हाँ पर थी तो 38 teams थी total and जो वीजय हजारे trophy है तेक है static question बन सकता है कि जो वीजय हजारे trophy है यह कौन से इंडिन क्रिकेटर के नाम पर रखी गई है तो इनका नाम है वीजय सैमूल हजारे तो इनका नाम है वीजय सैमूल हजारे तो यह आपके य यह आपके रूलिंग एमिर्थ है कुवेट के ठीक है आंसर है आपको क्या हो जाएगा इस ओप्शिन नमबर E ठीक है और यहाँ पर जो सिंबल है सेक्स वोकर राइट का यह आपको पूछिगा सकता है विच इस रड एम्ब्रेला वाइन साथ महीं यह आपर अधर डेई जो इसी शीज से रिलेटेड है वो दिख लेते हैं जैसे इंटर्नाशन सेक्स वोकर राइट डेज जो है यह अब Minority Day was observed on 18th December 2023 with a theme celebrating diversity and inclusion तो National Minority Day हम observe करते हैं 18th of December को ठीक है और इसकी शुरवाद जो है 2013 में की गई थी ठीक है अब यहाँ पर क्या बूला गया है यह कौन से edition था तो यह आपका था 11th edition तो answer is option number C ठीक है Now next is recently in December the Tiriyani block of Dash state secured the first position in a national institution for transforming India that is Niti Aayog's inaugural data delta ranking of aspirational block program for the first quarter of 2023-2024 तो answer आपका हो जाएगा that is this block belongs to your Kalangana ठीक है answer is option number C यहाँ पर second position आपकी थी कुशांबी block की जो उतर प्रदेश के आपके district में located है Now next यहाँ पर आप देख सकते हो जो यहाँ पर ranking दी गई थी blocks को zone wise अगर बात करें तो यह 6 zone में डिवाइट किया गया था ठीक है दो बेसिकल ब्लोग को यहाँ पर जो है ranking प्रोवाइट की दई है जैसे हिली और नौथ इसन स्टेश की अगर बात करें तो यहाँ पर फर्स रांग थी आपकी अमरी की जो आपका असम का है ब्लोग थेक है जो आपका उतर प्रदेश से बिलॉंग करता है और विरोन अगें फ्रोवाइट की बात करें तो मास्की फ्रों करनाटिका और नरानूर फ्रों तलंगाना वेस्टन इंडिन स्टेश की बात की जाए तो पहला आपका है सिरोंचा फ्रों महाराष्टा और अगें एहरी फ्रों महाराष्टा इंडिन स्टेश की बात की जाए तो पहले नंबर पर आपका है तिर्ला फ्रों मध्यप्रदेश और पार्ट अगें फ्रों मध्यप्रदेश इस्टन इंडिन स्टेश की बात की जाए तो पहले आपका है अंदर बिहार और रामगर्ड रॉम जारकन ठीक है ना नेक्स तुस्ट इन दिसेंबर 2023 यूनियन मिस्टर किरन रिजी जू has launched first Indian Winter Expedition to Architect to expand the India's scientific activities to other critical and core architect realms in New Delhi, Delhi. The India's Architect Research Station जिसका नाम हिमादरी है it is located in Dash. तो यह कहां पे लोकरेड है? यह लोकरेड है आपका Norway में ठीक है? Answer here is option number A. Now जो यह expedition है यह basically यह basically it is facilitated under the scheme which is polar science and cyrosphere research that is pacer scheme of the Ministry of Earth and Science through the edges of a national center for polar and ocean research, Goa. ठीक है? Now जो expedition है इसका main aim क्या है? To make the atmospheric observation in the earth's north pole during the winter night, ठीक है? and carry out the auroral studies and changes in the sea arts, ठीक है? Now अब यहां पे आपको नोट करना है इस expedition team यहां पे जो भेजी गई है चार scientist के यह कौन-कौन से आपके organization से बिलॉंग करते हैं? तो एक scientist आपके हैं, NCPOR से, then next is IIT Mandi, जो हमाच्यों बिदेश में हैं, then Indian Institute of Tropical Metrology, जो आपका पूने महाराश्च्व में लोकेड़े हैं and रामन रिसर्च इंसिट्योट फ्रम दी रांग्डरो करनाटिका, ठीक है? तो यह चार scientist के team यहां पे बीजी जा रही है, ठीक है? next is which of the following option is our correct with respect to the 18th session of a UNESCO Inter-Governmental Committee for Safeguarding the Intangible Cultural Heritage held in December 2023 so यहां पे 18th edition जो आपका UNESCO का हुआ था वहां पे उसी से related यहां पे आपके options दिये गए हैं you have to select the correct statement, ठीक है? first is 18th edition of the UNESCO Inter-Governmental Committee for the Safeguarding of a ICH was held from 5th to 18th of December 5th to 8th of December 2023 in a Republic of Botswana next is the session inscribed 55 new cultural practices to its intangible cultural heritage list in response to the nomination submitted by the 72 countries then Garbha Folkdans of a Gujarat has been inscribed in a representative list of Intangible Cultural Heritage of a Humanity by UNESCO तो यहां पे सारे ही statements जो गिवन हैं आपको यह they all are correct तो answer is option number E all 1, 2 and 3 are correct तीक है? इसके अलावा यहां पे आपको जो इंपोर्टन चीज़़ा वो डिसकूस कर लेते हैं जैसे 55 new item यहां पे जो है basically cultural heritage list में शामिल किये गए हैं जिस message है आपके आपके जो है list of intangible cultural heritage in need of urgent safeguarding इसमें include किये गए हैं then 45 आपके include किये गए हैं representative list of the intangible cultural heritage of humanity में and 4 यहां पे जो है register किये गए है include किये गए है register of good safeguarding practices में तिक है इसके अलावा अगर हम बात करें कि इंडिया के जैसे हमने आपके बात की कि गर्पा को यहां पे इसमें include किया गया है representative list of intangible cultural heritage में इसे ही ICH elements इंडिया से जो पहले भी हापे इसमें शामिल किये गए हैं वो कौन-कौन से हैं जैसे 2021 में West Bengal की दुर्गा पूजा को इसमें शामिल किया गया था then कुम मेला in 2017 नवरोज 2016 में योगा अगयन इन 2016 और 2008 में वेदिक चांटिंग को इसमें शामिल किया गया था तिक है अब नाम है एंड्री और उसले और युनेस्को का आपका हैड कोर्टर कहां लो करिड़ है यह लो करिड़ा है परिस फ्रांस में ठीक है यहाल में रखना है आपको नाव नेक्स अकॉरिंग को नाव नेक्स्स अकॉरिंग तुद वर्ल बंक फॉलूड वाय मेक्सिको चाइना फिलिपन्स अंड एजिप्ट ठीक है यहां पर आप जो है पूरर रेमिंट एस्टिमेटेड जो है वह देख सकते हों जैसे मेक्सिको का 67 बिलियन है 50 बिलियन चाइना का 40 बिलियन फिलिपन्स का और 24 बिलियन एजिप्ट का फाइन नाव अब आपके डिजीज जो है यह आपका बैक्टिरियल इंफेक्शन होता है ठीक है फास्ट प्रेडिंग बैक्टिरियल इंफेक्शन जो गम इंफ्लमेशन से स्टार्ट होता है और अगर इसको प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं दिया गया और यह बहुत जल्दी फैल जाता है और बोन को भी दिस्ट्रॉय करता है जिसके वैसा डेठ भी हो सकती है ठीक है सात में है डेस्विगर्मेंट यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको ठीक है अब जो यहाँ पर बेसिकली जो आपके 2-6 साल के बच्चे होते हैं जो बेसिकली माल नुट्रेशन के शिखार होते हैं उन बच्चों को यह ज़्यादा एफेक्ट करता है ठीक है और ऐसे रिजिंस में ही ज़्यादा देखा गया है जिस यहाँ पे एक्स्रीम पोवर्टी होती है ठीक है तो मैक् पर एक चीज नूट करनी है आपको कि जो गवर्मेंट आफ नाइजीरिया है इन्होंने इस यहाँ पर बेसिकली एफ़र्ट लगाया था कि जो आपका नेगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज है उसमें नॉमा को शामिल किया जाए ठीक है फिर पिछले साल 2023 में जनवरी 2023 मे कि नॉमा को इस काटेगरी में डाल दे जाए नेगलेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज काटेगरी में ठीक है जैसे कि मैंने आपको बोला यहाँ पर पहले यह 20 डिजीज थी आप 21 डिजीज का यह गुरूप हो गया है इसमें शामिल आपकी नॉमा बुरूली अलसर फिर आप आपका डेंगू चिकन गुनिया यह सारे भी इसमें चामिल किये गए हैं तो टोटल इहां पर 21 लिस्ट मैंने आपको आड की है आप इसे देख सकते हैं चीक है आपको यह वीडियो पसंद आया हो अगर पसंद आया तो like and share जरूर कीजेगा और हमारे साथ जुनने के लिए हमारे चामल कर सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपके कुछ सजेशन है तो you can mail us at benchmarkstudy00788gmail.com पर या फिर आप हमें comment section में भी लिख सकते हैं so milenge asahi next video goes out till then take care have a nice day and all the best for your preparations